निज भाषा उन्नति अहै, सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिय को शूल। आधुनिक हिंदी साहित्य काल के प्रवर्तक भारतेंदु हरिश्चंद्र की यह पंक्तियाँ हमें अपनी भाषा से प्रेम करने और उन्नति का मूल मंत्र स्वभाषा प्रयोग का संदेश देती हैं। प्रतिवर्ष चौदह सितंबर हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज के इस गौरवशाली दिवस पर मैं अदिति सचदेव हमारी राजभाषा हिंदी की बढ़ती स्वीकार्यता पर अपने विचार प्रस्तुत कर रही हूँ। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा द्वारा अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में भारत संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को मान्यता दी गई। हर भारतवासी के लिए यह गौरव का विषय होना चाहिए कि आज दुनिया के एक सौ छिहत्तर विश्वविद्यालयों में हिंदी एक विषय के रूप में पढ़ाई जाती है। अमेरिका के अलावा यूरोपीय देशों, एशियाई देशों और खाड़ी के देशों में भी हिंदी का तेज़ी से विकास हुआ है और निरंतर हो रहा है। रूस के कई विश्वविद्यालयों में हिंदी पर लगातार शोध हो रहे हैं। रूसी विद्वानों की हिंदी में इतनी ज़्यादा दिलचस्पी है कि हिंदी साहित्य का जितना अनुवाद रूस में हुआ है, उतना शायद ही दुनिया में किसी अन्य भाषा के ग्रंथों का हुआ हो। हिंदी को विश्व आर्थिक मंच की गणना के अनुसार विश्व की दस शक्तिशाली भाषाओं में से एक माना गया है। आज भले ही हमारे देश में ही कुछ लोग हिंदी के उपयोग को लेकर कभी-कभी बेवजह का विवाद खड़ा कर देते हैं और अपनी राजनीति को चमकाने का प्रयास करते हैं, लेकिन हर भारतीय के लिए यह गर्व की बात है कि दुनिया भर में अब हिंदी को चाहने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जनसंपर्क के लिए हिंदी को ही उपयोगी भाषा मानते थे। गांधी जी के अनुसार अपने लोगों के दिलों तक हम वास्तव में अपनी ही भाषा के ज़रिए पहुँच सकते हैं। हिंदी एक ऐसी भाषा है जो प्रत्येक भारतीय को वैश्विक स्तर पर सम्मान दिलाती है। दुनिया भर में आज पचहत्तर करोड़ से भी ज़्यादा लोग हिंदी बोलते हैं और जिस प्रकार वैश्विक परिदृश्य में हिंदी की स्वीकार्यता निरंतर बढ़ रही है, उसे देखते हुए यह कहना असंगत नहीं होगा कि अब वह दिन ज़्यादा दूर नहीं जब हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी चीन की भाषा चीनी को पछाड़कर शीर्ष पर पहुँच जाएगी। इंटरनेट पर हिंदी का जो दायरा कुछ समय पहले तक कुछ ब्लॉगों और हिंदी की चंद वेबसाइटों तक ही सीमित था, अब हिंदी अखबारों की वेबसाइटों ने करोड़ों नए हिंदी पाठकों को अपने साथ जोड़कर हिंदी को और समृद्ध बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। गूगल के अनुसार सन 2021 तक इंटरनेट पर 20 करोड़ से अधिक लोग हिंदी का प्रयोग करने लगेंगे। यह हिंदी के प्रचार प्रसार और वैश्विक स्वीकार्यता का ही परिणाम है कि आज हिंदी अपनी तमाम प्रतिद्वंदियों को पीछे छोड़ते हुए लोकप्रियता का आसमान छू रही है। धन्यवाद।